एक काव में एक सुखी परिवार रहता था वे अपने परिवार को बहुत प्यार करता था उसकी लड़की बोली कि पिताजी कुछ जंगल से जागर के ले आईए रास्ते में उसे एक सिकारी मिल गया सिकारी बोला भाई आगे मच जाओ, आगे सेव सिकार पर निकला है हो सकता है वे तुमेखा जाए सेव, आग किसी की पैतिक्सा कर रहाता की जैस का सिकार कर सके वे इदर उदर देख रहाता उसने सोचा कि वेहें एक सोने की यह उठी का लालस देगा और आदमी को खा जाएगा मैं बोला तुम इस हूटी को लेना चाहू तो ले सकते हो नहीं तो मैं जा रहा हूँ मैं किसी और को यह हूटी दे दूगा वह वहाँ से चलने लगा आदमी ने सोचा यदि यह मुझे खाना चाहता तो पहले ही खा जाता यह तो मुझे बिना काही जा रहा है तेर को रोका और कहा लाओ मुझे सोने की उभूठी दे दो तो वह उसके पास जैसे ही जाने लगा तो सेर उसको तूर पड़ा और उसे मार कर खा गया आदमी को खा कर उसका मद तरप्ठ हो गया और वह बदे से उसको खा गया क्योंकि उसने आदमी ने लालच किया था तो कहा जाता है कि कभी भी किसी चीज का लालच नहीं करना चाहिए क्योंकि लालच बहुत बुरी बला है